हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है फेयर प्ले। इस कहानी को भारत के जाने माने लेखक मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है। इस कहानी का सारांश है कि हमें कभी भी न्याय और सच्चाई के रास्ते से भटकना नहीं चाहिए, चाहे उसके बीच में दोस्त ही क्यों ना आ जाए। एक बार एक गांव में जुम्मन शेख और अलगू चौधरी के नाम से दो दोस्त रहा करते थे। दोनों की दोस्ती इतनी गहरी थी कि जब उनमें से कोई एक गांव से बाहर जाता था तो दूसरा उसके परिवार का ध्यान रखता था। गांव के लोग दोनों की बहुत ही इज्जत किया करते थे। जुम्मन शेख की एक बूढ़ी चाची थी जिसने अपनी सारी जमीन जायदाद, सारी प्रॉपर्टी जुम्मन के नाम कर दी थी, ये सोचकर कि वह उसको दो वक्त का खाना दे देगा। कुछ सालों तक तो सब कुछ ठीक चला, लेकिन बाद में सब कुछ बदल गया। जुम्मन की पत्नी चाची को खाना देने में आनाकानी करती और हर बात पर उसकी इंसल्ट करती, उसका अपमान करती और जुम्मन भी ऐसा ही करता। कुछ महीनों तक तो बूढ़ी चाची ने अपमान सहा, लेकिन धैर्य की भी सीमा होती है। एक दिन बूढ़ी चाची ने जुम्मन से कहा, मेरे बेटे जुम्मन, ये तो साफ है कि मैं तुम्हें तुम्हारे घर में अच्छी नहीं लगती। ऐसा करो कि तुम मुझे हर महीने थोड़े पैसे दे दिया करो, जिससे मैं अपना खाना अलग बना लूँगी। जुम्मन शेख ने साफ मना कर दिया। इस बात से चाची को गुस्सा आ गया और उसने इस मामले को पंचायत में ले जाने का निर्णय लिया। उसी दिन शाम को पंचायत बुलाई गई। सारा गांव इकट्ठा हो गया। अब मामला सुनने और फैसला सुनाने के लिए एक सरपंच या हेड पंच को चुनना था। जुम्मन शेख ने चाची से कहा कि तुम किसी भी व्यक्ति को सरपंच बना दो, मैं उसके फैसले को मानूंगा। चाची ने अलगू को सरपंच बना दिया। जुम्मन खुश हो गया क्योंकि अलगू उसका लंगोटिया यार था। अब मामला सुना गया। अलगू ने सभी को ध्यान से सुना और हर बात की पूछताछ की। अंत में अलगू ने फैसला सुनाया कि या तो जुम्मन को हर महीने कुछ पैसे चाची को देने होंगे या फिर उसकी जमीन जायदाद सारी प्रॉपर्टी वापस चाची को देनी होगी। इस फैसले से दोनों की दोस्ती में दरार आ गई। यहाँ तक कि जुम्मन तो अलगू से बदला लेना चाहता था। अलगू चौधरी के पास दो बैल थे, उनमें से एक मर गया था। अलगू ने अपना दूसरा बैल समझू साहू को बेच दिया। समझू साहू ने कहा कि मैं एक महीने के अंदर इस बैल की कीमत दे दूंगा, लेकिन कुछ समय बाद वो दूसरा बैल भी मर गया। कुछ महीनों बाद अलगू ने अपने बैल की कीमत मांगी तो समझू को गुस्सा आ गया। समझू ने कहा कि मैं उस घटिया जानवर के लिए एक पैसा भी नहीं दूंगा। समझू ने कहा कि तुम मेरे बैल को एक महीने के लिए रख लो और फिर वापस कर दो, लेकिन तुम्हें तुम्हारे बैल की कीमत नहीं मिलेगी क्योंकि वह मर चुका है। अलगू चौधरी ने इस मामले को पंचायत में ले जाने का निर्णय लिया। फिर से पंचायत बुलाई गई, फिर से सारा गांव इकट्ठा हो गया। फिर से मामला सुनने और फैसला सुनाने के लिए सरपंच को चुनना था। अलगू चौधरी ने समझू साहू को कहा कि तुम किसी भी व्यक्ति को सरपंच बना दो, मैं उसके फैसले को मानूंगा। समझू साहू को पता था कि जुम्मन शेख अलगू से बदला लेना चाहता है। समझू साहू ने जुम्मन को सरपंच बना दिया। अलगू चौधरी का मन बैठ गया, लेकिन वो कुछ नहीं कर सका। जैसे ही जुम्मन जज बना, वैसे ही उसको उसकी जिम्मेदारी का एहसास हुआ।
उसने पूरे मामले को ध्यान से सुना और हर बात की पूछताछ की। अंत में जुम्मन ने फैसला सुनाया कि समझू साहू को मरे हुए बैल की कीमत चुकानी ही होगी, क्योंकि जब उसको बेचा गया था तब वो बीमार नहीं था, ना ही अपंग था, और उसकी मौत के लिए अलगू को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। इस फैसले से अलगू बहुत ही खुश हुआ। उसने जुम्मन को गले लगाया और खुशी के मारे रोने लगा। अब वो दोबारा से दोस्त बन गए। ये थी इस चैप्टर की समरी। अब हम इस चैप्टर को लाइन बाय लाइन रीड करेंगे। Jumman Sheikh and Algu Chaudhary were good friends. Jumman Sheikh और अलगू चौधरी अच्छे दोस्त थे। So strong was their bond of friendship. उनकी फ्रेंडशिप इतनी गहरी थी कि that when either of them went away from the village the other looked after his family. उनकी दोस्ती इतनी गहरी थी कि उनमें से कोई एक अगर गांव से बाहर जाता था तो दूसरा उसके परिवार का ध्यान रखता था। Both were greatly respected in the village. गांव में उन दोनों की बहुत ही इज्जत थी। Jumman had an old aunt. Jumman के एक बूढ़ी चाची थी। Who had some property, जिसके पास कुछ प्रॉपर्टी थी, कुछ जमीन जायदाद थी। दिस, इस प्रॉपर्टी को शी ट्रांसफर्ड टू हिम, इस प्रॉपर्टी को चाची ने जुम्मन के नाम कर दिया था। On the understanding that she would stay with him, ये सोचकर कि वह उसके साथ रहेगी, and he would look after her, और जुम्मन उसका ध्यान रखेगा, उसकी लुक आफ्टर करेगा। The arrangement worked well for a couple of years. कुछ सालों तक ये अरेंजमेंट, ये व्यवस्था ठीक ठीक चली। Then the situation changed. उसके बाद में सिचुएशन बदल गई। Jumman and his family were tired of the old relative. Jumman और उसका परिवार इस बूढ़ी रिश्तेदार से परेशान हो गया। Jumman became as indifferent to her as his wife, who grudged even the little food that the old lady wanted every day. Jumman भी अपनी वाइफ की तरह ही व्यवहार करने लगा। उसकी वाइफ जो थोड़ा सा खाना उस बूढ़ी औरत को देती थी उसमें भी ग्रज करती थी, आनाकानी करती थी, और वैसा ही जुम्मन भी करने लगा। She swallowed these insults along with her food for a few months. कुछ महीनों तक तो उस बूढ़ी औरत ने इस अपमान को खाने के साथ ही निगल लिया। But patience has its limits. लेकिन धैर्य की भी कुछ सीमाएं होती हैं। One day she spoke to Jumman. एक दिन उसने जुम्मन से बात की। माई सन, मेरे बेटे, it is now obvious, ये तो साफ साफ दिख रहा है, that I am not wanted in your house, कि तुम मुझे अपने घर में नहीं चाहते। Kindly give me a monthly allowance so that I can set up a separate kitchen.
मुझे तुम महीने के कुछ पैसे दे दिया करो, कुछ मंथली अलाउंस दे दो, महीने का कुछ भत्ता दे दो, ताकि मैं अपनी जो रसोई है वो अलग से सेटअप कर लूँ, बना लूँ, स्थापित कर लूँ। My wife knows best how to run the house. घर को कैसे चलाना है ये मेरी पत्नी सबसे अच्छे तरीके से जानती है। बी पेशेंट, धैर्य रखो, सैड जुम्मन सेमलेसली, निर्लज होकर जुम्मन ने अपनी चाची को ये कहा। This made his aunt very angry. इससे चाची बहुत ही गुस्सा हो गई। एंड she decided, और उसने निर्णय लिया, to take her case to the village panchayat. वह अपना केस, मामला पंचायत में ले जाने का उसने निर्णय लिया। For many days the old lady was seen talking to the villagers, explaining her case and seeking their support. कई दिनों तक बूढ़ी औरत है वो लोगों से बात करती रही, अपने केस को एक्सप्लेन करती रही और उनका सपोर्ट चाहती रही। सम सिंपैथाइज्ड विद हर, कुछ लोगों ने उससे सहानुभूति जताई। अदर्स लाफ्ड एट हर, कुछ लोग उस पर हंसे। And a few others advised her to make it up with her nephew and his wife. और कुछ लोगों ने सलाह दी कि आप अपने भतीजे और उसकी पत्नी के साथ समझौता कर लीजिए। एट लास्ट, आखिरकार, she came to Algu Chaudhary, चाची अलगू चौधरी के पास आई, एंड स्पोक टू हिम, और उससे बात की। You know चाची, Jumman is my best friend. तुम तो जानती हो चाची कि जुम्मन मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। How can I go against him, मैं उसका विरोध कैसे कर सकता हूँ? अलगू सेड, अलगू ने कहा। But is it right my son, लेकिन मेरे बेटे क्या ये सही है? टू कीप मम, चुप रहना क्या सही है? And not say what you consider just and fair, और जो तुम न्याय संगत और सही समझते हो उसको ना कहना क्या सही है? प्लीडेड द ओल्ड लेडी, चाची ने प्लीड किया, रिक्वेस्ट किया। Come to the panchayat and speak the truth, she said. उसने कहा कि पंचायत में आओ और सच बोलो। अलगू डिडंट रिप्लाई, अलगू ने कोई जवाब नहीं दिया। But her words kept ringing in his ears, लेकिन उसके शब्द, चाची के शब्द हैं वो अलगू के कान में बजते रहे। The panchayat was held the same evening under an old banyan tree. एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे उसी शाम को, जिस शाम को चाची अलगू से मिली थी, उसी शाम को पंचायत बुलाई गई। जुम्मन स्टूड अप, जुम्मन खड़ा हुआ, एंड सेड, और कहा, the voice of the panch is the voice of God. पंच की आवाज़ ही भगवान की आवाज़ है। Let my aunt nominate the head panch. मेरी आंट को, मेरी चाची को हेड पंच चुनने दो, सरपंच मनोनीत करने दो।
I will abide by her decision और मैं उसके डिसीजन को मानूंगा। The panch knows neither friend nor enemy पंच ना ही तो दोस्त को जानता है ना ही दुश्मन को, उसके लिए सब बराबर हैं। What do you say about Algu Chaudhary the old lady announced चाची ने घोषित किया कि मैं अलगू चौधरी को सरपंच बनाती हूँ, हेड पंच बनाती हूँ। Fine replied Jumman hiding his joy over this unexpected piece of luck अपने भाग्य की वजह से जो उसको जॉय मिला है, खुशी मिली है, उसको छुपाते हुए जुम्मन ने कहा कि ठीक है, क्योंकि अलगू चौधरी उसका दोस्त था। चाची you are aware of my friendship with Jumman said Algu. Algu ने कहा कि चाची तुम्हें तो पता है कि जुम्मन और मैं दोस्त हैं। I know that replied the aunt. चाची ने जवाब दिया कि वो तो मैं जानती हूँ, but I also know that you will not kill your conscience for the sake of friendship. लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि तुम अपनी दोस्ती के खातिर अपने विवेक को नहीं मारोगे। God lives in the heart of the panch. पंच के मन में, पंच के दिल में भगवान रहता है। And his voice is the voice of God. और पंच की आवाज़ ही भगवान की आवाज़ है। The old lady then explained her case. और उसके बाद में चाची ने अपने केस को समझाया। जुम्मन सेड अलगू, अलगू ने कहा Jumman you and I are old friends, हम दोनों पुराने दोस्त हैं। Your aunt is as dear to me as you, जितना तुम मेरे लिए प्रिय हो उतना ही तुम्हारी आंट है। Now I am a panch, अब मैं एक पंच हूँ। You and your aunt are equal before me, मेरे सामने तुम और तुम्हारी चाची समान है। What do you have to say in your defence, तुम अपने बचाव में क्या कहना चाहते हो। Three years ago began Jumman, Jumman ने कहा कि तीन साल पहले my aunt transferred her property to me, मेरी चाची ने अपनी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी। I promised to support her as long as she lived, और मैंने वादा किया कि मैं उसका सपोर्ट करूंगा जब तक वो जिंदा है। I have done all I could, और जो मैं कर सकता था मैंने सब किया। There have been a couple of quarrels between my wife and her, हाँ इस बीच में कुछ झगड़े हुए हैं मेरी पत्नी और चाची के बीच में। But I can not stop it, लेकिन मैं इन झगड़ों को रोक नहीं सकता। Now my aunt is claiming a monthly allowance from me, अब मेरी चाची मेरे से हर महीने मंथली अलाउंस है वो मांग रही है। This is not possible, और ये मेरे लिए संभव नहीं है। That is all I have to say, और मुझे इतना ही कहना है। Jumman was cross examined by Algu and others, Algu ने और दूसरों ने जुम्मन से हर तरह से पूछताछ की। Then Algu announced, और उसके बाद में अलगू ने घोषित किया, we have gone into the matter carefully, हमने इस मामले को अच्छी तरीके से जांचा है, परखा है।
इन our opinion, हमारी राय में, Jumman must pay his aunt a monthly allowance. और हमारी राय में जुम्मन को उसकी आंट को मंथली अलाउंस देना चाहिए। और एल्स, और अगर वह ऐसा नहीं करता है तो the property goes back to her, तो उसकी प्रॉपर्टी वापस उसको मिलनी चाहिए। Now the two friends were seldom seen together. अब दोनों दोस्त साथ में कभी नहीं दिखते थे। सेल्डम का मतलब नहीं। The bond of friendship between them was broken. उनकी दोस्ती टूट चुकी थी। In fact Jumman was Algu's enemy. और बात तो ये थी कि जुम्मन अब अलगू का दुश्मन बन गया था। एंड वांटेड his revenge, और बदला चाहता था। डेज पास्ड, कई दिन बीत गई। And as ill luck would have it, Algu Chaudhary found himself in a tight spot. और ये अलगू चौधरी का दुर्भाग्य था कि उसने अपने आप को एक मुश्किल स्थिति में पाया। One of his fine pair of bullocks died and he sold the other to Samjhu Sahu, a cart driver of the village. उसके पास दो बैल थे, उनमें से एक बैल है वो मर गया था और उसने दूसरा बैल समझू शाहू, जो कि एक बैलगाड़ी चलाता था गांव में, उसको बेच दिया। The understanding was that Sahu would pay the price of the bullock in a month's time. और ये समझौता हो गया कि एक महीने के अंदर अंदर समझू शाहू उस बैल की कीमत दे देगा। It so happened that the bullock died within a month. और ऐसा हुआ कि दूसरा बैल भी एक महीने के अंदर अंदर मर गया। Several months after the bullock's death, Algu reminded Sahu of the money he hadn't yet paid. और उस बैल की मौत के कई महीनों बाद अलगू चौधरी ने समझू शाहू को याद दिलाया कि तुमने मुझे उस बैल की कीमत नहीं दी है। Sahu got very annoyed. Sahu बहुत गुस्से में आ गया। I can not pay you a penny for the wretched beast you sold me. तुमने जो घटिया जानवर मुझे दिया था उसके लिए मैं तुम्हें एक पेनी भी, एक पैसा भी नहीं दूंगा। He brought us nothing but ruin. वह सिर्फ बर्बादी लेकर आया और कुछ नहीं। I have a bullock, मेरे पास एक बैल है। Use it for a month, तुम उसको एक महीने काम में ले लो। And then return it to me, और फिर उसको मुझे वापस कर दो। No money for the dead bullock, he said angrily. उसने गुस्से में कहा कि जो मरा हुआ बैल है उसके लिए मैं तुम्हें एक पैसा भी नहीं दूंगा। Algu decided to refer the case to the panchayat. और अलगू ने निर्णय लिया कि वह अपना मामला पंचायत के पास लेकर जाएगा। For the second time in a few months, और कुछ महीनों के अंदर ही दूसरी बार। Preparation for holding the panchayat were made and both the parties started meeting people seeking their support.
और दोनों ही पार्टीज लोगों से मिलने लगी और सपोर्ट चाहने लगी। The panchayat was held under the old banyan tree और पुराने बरगद के पेड़ के नीचे पंचायत बुलाई गई। Algu stood up and said, Algu खड़ा हुआ और उसने कहा, the voice of the panch is the voice of God. पंच की आवाज़ ही भगवान की आवाज़ है। Let Sahu nominate the head panch. Samjhu Sahu को हेड पंच नामित करने दो, बनाने दो। I will abide by his decision और मैं उसके निर्णय पर टिका रहूँगा। Sahu saw his chance, Sahu ने अपना मौका देखा एंड प्रपोज्ड और प्रस्तुत किया the name of Jumman, Jumman का नाम प्रस्तुत किया। अलगूज हार्ट सैंक, अलगू का मन बैठ गया एंड he turn पेल और उसका चेहरा फीका पड़ गया। But what could he do, लेकिन वो क्या कर सकता था। The moment Jumman became head panch he realized his responsibility as a जज and the dignity of his office. जिस क्षण जुम्मन हेड पंच बना उसने अपने जज की जिम्मेदारी को, रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझा और उस ऑफिस को, उस काम की जो मर्यादा है, डिग्निटी है, उसको भी समझा। Could he seated in that high place have his revenge now. उसने सोचा कि क्या मैं हेड पंच बनकर अपना बदला ले लूं। He thought, उसने सोचा, एंड थॉट और सोचा। No, he must not allow his personal feelings to come in the way of speaking the truth and doing justice. और उसने मन ही मन में फैसला किया कि वह अपनी व्यक्तिगत भावनाओं को बीच में नहीं आने देगा और सच बोलेगा और न्याय करेगा। Both Algu and Sahu stated their cases. Algu Chaudhary और समझू साहू ने अपनी अपनी बातें रखी। They were cross examined और दोनों से अच्छी तरीके से पूछताछ की गई। And the case was considered और केस के ऊपर विचार किया गया। Then Jumman stood up and announced और उसके बाद में जुम्मन खड़ा हुआ और उसने घोषित किया, ये घोषणा की, it is our opinion और ये हमारी राय है, that Sahu should pay Algu the price of the bullock, कि साहू को अलगू को उस बुलक का पैसा देना चाहिए। When Sahu bought the bullock, जब साहू ने बुलक को खरीदा था, it suffered with no disability और डिजीज, उसके ना ही तो कोई बीमारी थी ना ही वो अपंग था। The death of the bullock was unfortunate, जो बैल की मौत थी वो एक दुर्भाग्यशाली चीज़ थी। But Algu can not be blamed for it, लेकिन इसका इल्ज़ाम हम अलगू के ऊपर नहीं लगा सकते। Algu could not contain his feelings, Algu अपनी भावनाओं को कंटेन नहीं कर पाया। He stood up, वह खड़ा हुआ एंड सेड लाउडली और ज़ोर से कहा ओवर एंड ओवर अगेन बार बार कहा victory to the panchayat this is justice कि ये तो पंचायत की जीत है और ये सही सही न्याय है। God lives in the voice of the panch पंच की आवाज़ में ही भगवान रहता है। Soon after Jumman came to Algu और उसी वक्त जुम्मन अलगू के पास आया। इम्ब्रेस्ड हिम उसको गले लगाया एंड सेड और कहा since last panchayat I had become your enemy पिछली पंचायत के बाद में से मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था। Today I realise what it meant to be a panch आज मुझे पता चला कि पंच होने का मतलब क्या होता है। A panch has no friend or enemy एक पंच के ना ही तो कोई दोस्त होता है, ना ही दुश्मन। उसके लिए सब बराबर होते हैं। He knows only justice वह सिर्फ न्याय को जानता है। Let no one deviate from the path of justice and truth for friendship or enmity चलो ऐसा कुछ करते हैं जिससे कोई भी व्यक्ति न्याय और सच के रास्ते से ना भटके, अपनी दोस्ती के लिए या फिर दुश्मनी के लिए। Algu embraced his friend Algu ने अपने दोस्त को गले लगाया एंड वेप्ट और खुशी के मारे रोने लगा। His tears washed away all the dirt of misunderstanding between them और उसके आंसुओं ने उनके बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग की जो धूल थी उसको हटा दिया। Thank you.